Exercise 7.10 question number fourth है। लास्ट वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर थ्री तक देख इसको ये हमारा जिसको इंटीग्रेट करते हैं करते हैं उसको इंटीग्रेंड बोलते हैं। लोअर लिमिट ज़ीरो है, upper limit pi by two है। तो बच्चों प्रॉपर्टी हम कर रहे हैं तो प्रॉपर्टी के थ्रू हम इसको इंटीग्रेट करेंगे। तो इसमें कौन सी प्रॉपर्टी यूज करनी है ये सबसे पहले हमें पता होना चाहिए। सो, जब लोअर लिमिट ज़ीरो होता है, इंटीग्रेट ट्रिगोनोमेट्रिकल टर्म होते हैं, तो उस केस में हम यूजिंग पी फोर करते हैं, पी फोर को यूज करते हैं, यूजिंग पी फोर। अब पी फोर कैसे यूज करते हैं वो देखो, वो फॉर्मूला हमारा होता है integration zero to a f x d x equals to integration zero to a f a minus x d x. ये हो गया हमारा फॉर्मूला। अब सिंस इसको हमें इंटीग्रेट करना है तो इसको हम आई मान लेते हैं, इंटीग्रेंट को हम अज्यूम कर लिया आई। अब यूजिंग पी फोर अगर करेंगे तो क्या होगा, आई चेंज नहीं होगा, इंटीग्रेशन चेंज नहीं होगा, वही रहेगा। ये zero to pi by two है, cos to power five pi by two minus x upon नीचे sine to power five pi by two minus x plus cos to power five pi by two minus x, यहाँ पे हो गया डी एक्स। सो आई की वैल्यू हो जाएगी zero to pi by two. अगर कॉस पे पावर फाइव है, pi by two minus x है, तो cos pi by two minus x पे पाई बाई टू पे इनफैक्ट चेंज होता है, कॉस बनता है sine, sine to power five हो जाएगा, पावर यहाँ पे जो फाइव था वही पावर रहेगा और ये एक्स हो गया। इसको हम बोल सकते हैं साइन पाई बाई टू पे चेंज हो जाता है, ये हो गया cos to power five x और ये हो गया sine to power five x. ये ट्वेल्थ का कॉन्सेप्ट नहीं है बच्चों, ये एलेवेंथ में फॉर्मूला था। सो I hope आप लोगों को फॉर्मूला आता होगा। अब आगे देखते हैं कैसे प्रोसीड करना है। जो हमारा क्वेश्चन वाला पार्ट होता है उसको इक्वेशन फर्स्ट मानते हैं हम, और जो हमने पी फोर यूज करके निकाला वो इक्वेशन टू होता है। अब इन दोनों को जनरली हम क्या करते हैं, दोनों को प्लस करते हैं। तो इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को हम प्लस करेंगे तो ये क्या होगा वो देख लेते हैं। एडिंग इक्वेशन वन एंड टू, तो ये i plus आई मिलके हो गया टू आई। और इधर हमने जब ऐड किया इंटीग्रेंट को, अगर सिर्फ हम ऐड करेंगे तो क्या होगा, cos to power five x sine to power five x plus cos to power five x. ये था, ये पहला था, ये दूसरा इक्वेशन ये था, zero to pi by two sine to power five x और नीचे हो गया cos to power five x plus sine to power five x d x. अब बेसिकली क्या हुआ, कैसे ऐड करते हैं वो देख लेते हैं। एक इंटीग्रेशन साइन लेके, एक इंटीग्रेशन साइन लेके इंटीग्रेंड जो अंदर वाली क्वांटिटी होती है इंटीग्रेंड, इसको प्लस कर देंगे। तो एक हमने इंटीग्रेशन साइन लिया zero to pi by two और इंटीग्रेंड को प्लस कर देंगे, Plus sine to power five x cos to power five x plus sine to power five x d x. अब करेंगे क्या, ये नीचे डिनोमिनेटर दोनों सेम है तो हम एलसीएम लेंगे, एलसीएम लेंगे तो यही आएगा, एलसीएम में क्या आएगा, यही आएगा sine to power five x cos to power five x, और इसमें हो जाएगा cos to power five x. LCM तो निकालने आता ही होगा आप लोगों को, ये हो गया zero to pi by two equals to two I. ये सेम क्वांटिटी है, कैंसिल आउट हो जाएगा, ये वन हो गया, यहाँ बच गया वन डी एक्स। वन का इंटीग्रेशन क्या होता है, two I equals to x, zero यहाँ पे, पाई बाई टू यहाँ पे, so two I equals to हो गया पाई बाई टू, तो आई की वैल्यू हो जाएगी पाई बाई फोर। ये हो गया हमारा answer. Integration minus five to five mod x plus two d x. तो इसमें कन्फ्यूजन आएगी कि इसमें हम कौन सी प्रॉपर्टी यूज करें। बच्चों जान लो इसमें पी सेवन का कॉन्सेप्ट लग रहा है क्योंकि lower limit upper limit same है, सिर्फ लोअर लिमिट में माइनस का डिफरेंस है। अगर पी सेवन आप लोगों को याद हो तो आप समझ रहे होंगे कि मैं क्या बोल रहा हूँ कि पी सेवन की प्रॉपर्टी ये होती है कि lower limit upper limit same होता है, सिर्फ माइनस का डिफरेंस होता है। लेकिन कंट्राडिक्शन ये आता है कि जब हमने पी टू किया था तो उसमें हमने डिस्कस किया था, कॉन्सेप्ट यही था कि जब भी मॉड साइन हो, जब भी मॉड साइन हो इंटीग्रेंड में तो हम पी टू यूज करते हैं। तो सिंस यहाँ पे मॉडुलस फंक्शन है तो सबसे पहले हम इसमें क्या यूज करेंगे, पी टू यूज करेंगे, पी सेवन नहीं यूज करेंगे। तो बच्चों जान लो कैसे इसको सॉल्व करना है। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक माना जाएगा। <coughs> सॉरी, इसको हमने अज्यूम कर लिया आई, को सॉल्यूशन निकालते हैं, solution of mod x plus two. ध्यान से देखिए कैसे निकालते हैं। अंदर वाली क्वांटिटी को जीरो किया जाता है, इक्वल जीरो रखते हैं। अंदर वाली क्वांटिटी को इक्वल जीरो रखेंगे, यहाँ से x की वैल्यू आ गई माइनस टू। अब इस नंबर को माइनस टू को हम नंबर लाइन पे रखते हैं, x equals to minus two. जब भी मॉड को सॉल्व करते हैं प्रोसेस यही होता है, कहीं भी आप पढ़ो प्रोसेस यही मिलेगा आपको करने को। सो, ये माइनस टू आया। अब इस माइनस टू ने x की वैल्यू जो माइनस टू आई पूरे नंबर लाइन को दो पार्ट में डिवाइड करता है, एक राइट एक लेफ्ट। तो राइट में हम मॉड की वैल्यू हटा के मॉड को हटाएंगे ना तो यहाँ प्लस साइन डाल देंगे राइट पे, अब राइट पे प्लस साइन डालते हैं, लेकिन क्यों डालते हैं इसके लिए कॉन्सेप्ट है ये है कि इधर का कोई वैल्यू उठाओ, माइनस टू यहाँ पे, इससे इस साइड में ज़ीरो होगा, ज़ीरो इसके अंदर डालो। यहाँ से जो वैल्यू उठाते हैं ना हम कहाँ डालते हैं, इसके अंदर डालते हैं। ये सिर्फ सॉल्यूशन बता रहा हूँ मैं। तो ज़ीरो जब डाला यहाँ पे तो ये दो हो गया, तो मॉड का दो क्या हो गया, दो ही हो गया। अब इधर ज़ीरो डालो, ये भी दो हो गया, तो दोनों इक्विवेलेंट है इस साइड में, ठीक है। सिमिलरली जब ये जो हमारा पॉइंट आता है x equal to minus two, उसके लेफ्ट पे अगर मॉड साइन हटा के डालें तो माइनस साइन डालना पड़ता है, ठीक है। राइट पे हम प्लस साइन डालते हैं, लेफ्ट पे माइनस साइन डालते हैं। अगर एक ही पॉइंट आता है तो दो आते हैं तो चेंज हो जाता है रूल। वो रूल यही है कि इधर के कोई वैल्यू उठाओ, इधर पुट करो। जैसे कि यहाँ से माइनस थ्री डालोगे तो ये माइनस वन हो गया, माइनस वन का मोड क्या हो गया, वन हो गया। इधर माइनस थ्री डालोगे तो minus three plus two minus one, minus one और माइनस प्लस वन हो गया, तो दोनों इक्विवेलेंट हो गए। इसलिए जब भी हम इस साइड में निकालते हैं एक पॉइंट के लिए, इस साइड लेफ्ट में हम माइनस साइन डालते हैं, राइट पे प्लस साइन डालते हैं। अब ये हो गया इसका सॉल्यूशन। अब बात करते हैं कि कहाँ से कहाँ तक इंटीग्रेट करता है, करना है हमें। माइनस फाइव से फाइव के बीच में इंटीग्रेट करना है। सो माइनस टू अगर ये है तो माइनस फाइव इधर होगा, ठीक है। जब भी हम मॉडुलस सॉल्व कर लेंगे तब भी हम लिमिट पुट करेंगे, लास्ट में पुट करेंगे, और यहाँ पे कहीं समथिंग फाइव होगा। तो यहाँ से देख के पता चल रहा है कि हमें माइनस फाइव से लेके माइनस टू के बीच में इसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा, मोड को नहीं करके हम इसको करेंगे क्योंकि दोनों की वैल्यू सेम है। और माइनस टू से लेके फाइव के बीच में इसको करना पड़ेगा, तभी जाके इस दोनों को प्लस कर देंगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी। सो देखो बच्चों क्या हो रहा है, minus five to five mod x plus two d x, ये क्या हो जाएगा माइनस फाइव से लेके माइनस टू, क्योंकि फंक्शन यहाँ पे चेंज हो रहा है, लेफ्ट में माइनस हो रहा है, राइट में प्लस हो रहा है। सो, यहाँ से लेके यहाँ तक हम इस फंक्शन को इंटीग्रेट करेंगे, x plus two d x plus, अब माइनस टू से फाइव के बीच में हम इस फंक्शन को इंटीग्रेट करेंगे x plus two को, और ये हो गया डी एक्स। ठीक है बच्चों, अब देखते हैं क्या हो रहा है इसका सॉल्यूशन। सॉल्यूशन निकालते हैं। इसका इंटीग्रेशन पता है आपको, बहुत सिंपल है, माइनस को हमने बाहर ले लिया, ये हो गया हमारा x square by two plus two x, यहाँ पे minus five minus two plus, फिर यहाँ पे हो गया x square by two plus two x, यहाँ पे लेंगे माइनस टू, यहाँ पे फाइव। अब लिमिट पुट कर देते हैं, सॉल्व कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। माइनस टू यहाँ पर रखोगे तो माइनस टू का स्क्वायर क्या हो गया, फोर, माइनस टू का स्क्वायर कर लो upon two, two into minus two, minus sign दे के फिर माइनस फाइव डालेंगे तो माइनस फाइव का whole square by two plus two into minus five, इसको बंद कर देते हैं, प्लस साइन है। अब इसके लिए काम करते हैं, अपर लिमिट पहले डालेंगे तो पाँच का स्क्वायर हो जाएगा upon two, two into five minus lower limit minus two का square by two, two into minus two, sorry, ये हो गया इसका सोल्यूशन। अब देखते हैं बच्चों क्या हो रहा है। माइनस साइन था ये, ये माइनस दो का स्क्वायर फोर हो गया, four by two is two, आई हो गया माइनस फोर, माइनस साइन है, ये ट्वेंटी फाइव बाई टू हो गया और ये हो गया माइनस टेन, ये ख़त्म हो गया, प्लस साइन है प्लस। अब इसका करते हैं, ये हो जाएगा twenty five by two plus ten minus two two जा फोर, माइनस साइन है, टू टू जा four by two that is two minus four. अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये माइनस साइन था, ये हो गया माइनस टू, और ये एलसीएम लेंगे तो twenty, twenty five minus twenty is five, minus five by two आ जाएगा, ठीक है, प्लस ये हो जाएगा twenty forty five by two और ये हो जाएगा माइनस टू प्लस टू हो जाएगा। अब इसका एलसीएम ले लेते हैं, minus four minus five plus forty five plus four by two, हम ये हो जाएगा माइनस नाइन बाई टू, ये हम माइनस बाहर था तो ये हो जाएगा प्लस का, और ये हो जाएगा हमारा fifty forty nine by two. तो ये हो गया बच्चों नाइन बाई टू प्लस का nine by two plus forty nine by two, that is fifty eight by two, जो कि हो गया ट्वेंटी नाइन। ये है हमारा आंसर।